जहें दोस्तों स्वाकत अपलो मेरे चैनल की एक और नहीं वीडियो में आज की इस वीडियो में आप लोगों दिखाने वाला हूँ 2022 विटारा ब्रेजा इन रेड कलर बिकॉज इस से हमें ये हिंट मिलता है कि इस वीडियो का जो लॉंच है वो हम जून या जुलाई में एक्सपेक्ट कर सकते हैं यानि की मिड ऑफ 2022 जो रूमर्स पहले भी चल रहे थे अब आप इसको पहले तो वाइट कलर में अच्छली देखी चुके होंगे जब इसके जो लीक साई से फैब में अराउंड तो तब इसका जो फ्रन्ट लुग था रेर लुग था वो सब कोछ रिवील कर दिया गया था और इंटे Jeżeli कर दिया था विकल का ओवरॉल अब देख सकते हैं इन्टेयर में में floating type touch screens में देखनों मिलेगी बीच में M.I.D. सा रहेगा बाकी इसका जो speedometer और tachometer है वो तो analog वाले ही देखनों मिलेंगे sun roofs भी इस vehicle में offer करी जाएगी साधी साथ अब इसका नाम शाहिद से सिरफ और सिरफ breza रख दिया जाए इंस्टेड और अरा breza तो और चीज़ों के बारे मात करें गाइस तो आप अपनी स्क्रीन के सामने spy shot देख सकते यह है red color में dual tone paint में actually इसकी रूफ है वो black है and body paint जा नीचे वाला body है उसका paint है red आप फ्रंट से देख सकते वीकल कि इसमें आपको LED headlamps देखनों मिलेंगे and overall काफी rugged सी और काफी अच्छी से लोका रही है वीकल की जैसे कि आप अपनी screen के सामने देख सकते हैं side profile के बारे मात करें तो side profile से अगर आप closely देखे तो यह कही ना कहीं Citroen से copied लग रहा मुझे थोड़ा बहुँ डिजाइन is it just me या आपको भी यह लग रहा है do tell me in the comments down below जैसी आप देख सकते है Citroen C5 Aircross साइट से कुछ ऐसी लगती है and यह भी थोड़ी बात मुझे वैसी ही लगी तो do tell me in the comments drop your thoughts in the comments down below तो आप देख सकते है overall side profile इस vehicle की ऐसी रहेगी and this vehicle is going to be totally changed as compared with the current model जो की एक type से first generation की facelift ही भी करी अभी यह एक type से second generation जैनि की all new model रहने वाला है but still आप इसको देख के पता लगा सकते है कि यह एक विटारा ब्रेजा ही है it is not that much changed बट हाँ इसमें काफी हमें ज्यादा अच्छे अच्छे changes देखने को मिल जाते हैं वेकल में overall and अगर हम इस वेकल की engine specifications के वारे मात करें तो engine हमें वही same वाला देखने को मिल सकता है जैसे कि अभी हमें ब्रेजा में भी देखने को मिला 1.5 लीटर का dual jet VVT वाला motor जो hybrid technology के साथ आएगा smart hybrid technology के साथ and could produce 101.65 bhp at 136.8 newton meters of torque and could be offered with a 6-speed torque converter automatic transmission and a 5-speed manual transmission as well and क्या बता है future में इसमें हमें CNG variant भी देखने को मिल जाए and साथ ही साथ इसमें हम expect कर सकते है थोड़ी better crash safety rating by global in cap as well क्योंकि अगर अभी current वाली जो है ब्रेजा वो ही 4 star safety लेके आती है तो इसमें तो कम साथ हम 5 star तो देखने को मिल ही सकती है हमें and this vehicle will be based on the same global sea platform जो की अभी वाली ब्रेजा में भी देखने को मिलता है and मतलगी urban cruiser में भी and साथी साथ जब 2022 ब्रेजा launch हो जाएगी बारते market में उसके बाद हम expect कर सकते है urban cruiser को भी to be launched as well तो उसमें हम थोड़े पहुद चेंजिस to the front and rear expect कर सकते है ये थोड़ी of course different रहेगी जैसे ये भी हमें glanza and baleno के बीच में differences देखने को मिले है and अगर हम प्राइसिंग के बारे मात करें तो of course pricing में भी काफी significant rice तो आने ही वाला है depending on the feature list इस vehicle is going to offer variant-wise variants तो होई LXI, VXI, ZXI, ZXI plus जैसी ही रहने बाले है इस vehicle में भी I hope अपले कफीट च्छी लगी होगी अग्र च्छी लगी होगी तो make sure to hit the like button as well as share this video with your friends and also consider rating the subscribe button as well as the notification bell तक ये में रीस इस नोड़े जब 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 लेनो डिवीजिन पास एके मैं मिल तो प्लोग से मिनी नेक्स्ट वीडियो में तिल देन, बबाई